क्लास 8 वेलकम टू एरी स्कल्प्टर क्लास हम लोग आज स्लेब में पॉटरी सीखेंगें पॉटरी मिंसिक स्क्वाइर शेप में प्लेट बनाने के लिए स्लेब में हम लोग काफी कई बार कि इसलेब में काम कर चुके हैं और आज हम आप लोगको एक स्कॉएच शेफ्ट बलेट बनाने के लिए बताएगे थोड़ा सा टफ है कियोंकि यह अलगलग पार्ट में जोड़ना है और इक्वल होना चाहिए तो यह थोड़ा सा क्वोता है कि अच्छे से करेंगे एक बार अच्छ सा प्रयास करेंगे तो वह बहुत इजल्ली बना सकता है तो बनाने से पहले जिस संक्रे मेरे क्ले को त्यम् graph करते हैं जो उना चेह कि अच्छी से प्रियास ह क्ले कंदी है ऴलá आख और हमे स्लेप बनाएंगे और फिर हुआ अलग अल जो हमरे पास रेडी है और हम स्लेप बनाएंगे और फिर उसको अलग-अलग कटिंग करके उसको जॉइंड करेंगे तो शुरू करते हैं इस तहीं के सफ़ेने हम इसको करते हैं इसे प्लेट बनाएं इस तरह श्लेप बनाने से क्या होता है कि मिट्टी के अंदर के जो एयर कोकेट्स बनते हैं वो भी अच्छे से हट जाता है और हम इसको एक केल से पर्माप के कटिंग करेंगे प्रूप जाता है प्रूप जाता है प्रूप जाता है वो भी अच्छे से हम इसे प्रूप यह आता है प्रूप जाता है यह यह जाता है वो जाता है यह जए यह एंदरके इसका बेस को तयार कर लिया है और इस पर हम चाय तो हम इसको पहले से ही एक कोई लगा कर फिर इसके बेस को नीचे के फुटरेस्ट बना सकते हैं इसका इस तरह से कोई लेक बना के इसमें लगा देगे पहले से ही तो उसका फुट वेस्ट त्यार हो जाएगा या तो फिर हम उसको बाद में भी कर सकते हैं इस तरीके से हम पहले जॉइंट भी कर सकते हैं तो पहले जॉइंट कर लेते हैं एश कर बसका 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 कर दो एवार उवार, एवार कर दो यह हम एक श्याम बराखे इसको अने स्युड़ा नब यहाँ यहाँ राखे इसको नब बराखे बरी स्कुम्ट राखे इसे कॉर्नर को बनाएगे वही शेप में और इसको हम यहां से नातेंगे कि यह और कितना दो रहा जाएगा जैसे हम यहां पर बनाएगे तो यह हम इतना बड़ा काटेंगे लिक बसे और कैरा उन पर जहार जीडर खिंगे वे आम और जमीन है आम चुट ऑप स्थटा पड़ा है HE जे तो जे रिंग है वे तो जे रहा है जे झाव्दादी कॉर7 ऋंप में निल्ऌन कम कम क्राणी में कारिक हम पहला के काम क्पाया है कर दो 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 कर कि यह से प्रेपर कटिंग करते हैं इस तरीके से इसको मेजर्मेंट चरके इसको कटिंगा देगे यह हमारा दो पैयार होगे और भी बना लेगे कि यह हमारा देगे इससे प्रादे से डिवट चर फड़के डिन कि एकाइड साखरी मेंटि एक महला हूं पिफ्र है पिफर्यर्यख कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि इस तर्य के tel जो गया हम चॉँ खथँनाNow को आखी बनाने हैं मैं छॉक्रा घड़तिन मजोरड़नाख मल जमात्य करदो कि कि क्रूड़ यगा व्यां। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अब हम चारों को जॉइंट परेंगे, इसको सबसे पहले मेडिन में रखते हैं और प्लेस में पुछे से लगए झारों को में परेंगे, आप में वार्ण से लगए ठंट प्लेस में परेंगे, आप माँ पिया यजया हैं बजल लगएिन में परेंगे, एम हम थाइबे इस तरीके से हम इसको जोड़ के, यह स्लैब को जोड़ करके, हम यह शेप प्लेट, स्क्वाइर प्लेट यह बना दी है इतना करने के बावजूद भी हमको ध्यान रखना होगा, यह जोड़ अच्छे से तवाह के लिए देखना है, इसे बाहर के तरप से भी देखना है, इतना ही अच्छे से बाहर में जोड़ पाया के लिए पीजम्पी अच्छे से वाह एक जोड़ देगे कर दो कर दो कर दो कर दो कर सकते हैं कि इस तरी के से हम लोग स्लैब में मन चाहा शेव बना सकते हैं पॉट्री और इसक्वाइर में जोवेट्रिकल शेप में विदाउट पॉटर स्वील का तरह तरह का सुंदर शेप बना सकते हैं बस यह ध्यान रखना है कि इसके स्लैब्स कुभ अच्छे से जॉइंट होने चाहिए इसको फिनीशिंग करके इसको अच्छे से तयार करेंगे इसको मोल्डों भी लेकर करें मोल्ड कास्टिंग सकते हैं और यह थरला और प्रट्रगा पाट बना सकते हैं कर दो आस ये यह वारा शेप यह त्यार हो गया अब इसको हम धीरे से ऐसे कोशिस करेंगे इसको पलटने का कि पलट जाए क्योंकि पलट देने के बाद यह जॉइंट जो है जहां नहीं अच्छे जबा है उसको हम जॉइंट कर सकते हैं थोड़ा सा क्वाइल नहीं बना करके हूं इस तरीके से लगा करके जोइल करके हूं जो भी इसका सबसे वीक पार्ट होगा उसको हम अच्छे से क्वाइल लगा करके अलग से क्लिर लगा करके उसको हम और मजबूत बनाएं ताकि वहां से वो तूटे नहीं आप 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 यहां पर दोनों जॉइंट जो है पता चल रहा है इसलिए दोनों के जॉइंट को बीच में एक वाइल लगा करके दोनों तरफ से हम इसको मिला दिये हैं और यह अच्छे से जॉइंट हो गया है हमारा अंदर से भी जॉइंट हो गया और अब यह बहार से जॉइंट हो गया तो यह अच्छे से यह तैयार हो गया उपर से और साइट से जोनों के जॉइंट कर दिया है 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 झाल लोजय को आपने लोड़ाईंट लोज़िस सकते हैं लोज़ दो लोज़िस उनलिग अस्वाई यह हम पुट्रे स्ट्रीव बना देरों और इसको जालो करबसा हम स्क्रैच करके यह हम बना आक का थता हम बना हम स्क्रैच करें yanाम स्क्राइब करो ते स्क्रैच करेम उले क्रुटी लार करें उले आक का रवं अप्पिपशल जो नुट के लिंग अब ये हमारा कम्प्लिक्ट ये हम शेप ने एक बना चुते हैं अब हम इसको इस पर इंग्रेविंग करके ऐसे डिजाइन भी कर सकते हैं कोई भी इक पैटर्म लेकर से ये इंग्रेविंग करके हम इसको इसको डिजाइन करते हैं अब चलीड कि आधम lot लइसको और ये इसको तरिकीए से लाइनिंग करते हैं और बीच बीच में इस तरी किसे स्पाट और इस तरह से चारों तरप यह पैटन बनाएं है और ऑंड़ थाव बीचा है झाल चारे चारे लेढंनें जढ़ दिल्याखव्या इन्धन शाटाओस काडर चारे बाधिन यह टूटे नहीं इसलिए इसको हम हाटाने रहें और एक ही जगह से बैट करके यह पुरा हम कंप्लीट करें ताकि यह टूटने का डर नहीं हाटाने का उठाने से यह टूट भी सकता है इसलिए हम खुद अपने जगह में बैठके यह पैटर्न को ड्रॉप किया है और इस तरह का इस तरह किसे हमारा यह और शेफ प्रमूलिट हो गया इसको बहुत ही सवधारी से निकालना है उठाना है क्योंकि अभी भी यह टूट सकता है स्लैब है और इस तरह किसे हम बहुत ही सम्हाल के इसको टाया है अब यह हमारा शेफ कंप्लीट हो गया है इस तरह किसे स्लैब बना बना के हम काफी अच्छे से पॉट के शेफ में प्रॉक्री के प्रॉक्री आइटम बहुत तरक तरक शेफ में जो पॉट्स होते हैं वो बना सकते हैं तो जो हम लोग डेली आइज का चीजे हैं वो हम इस्लिस रिट के लिए से इस तरह का क्राप्ट ढूए प्रॉक्त तया सकते हैं और इसको उसी तरीके से तेरा कोटा जिस तरह बेकिंग करते हैं उस तरह इसको तेरा कोटा करने के बाद यह हमारा एक कंपलेट और विली से जाये गाझे और ब्राने में फोड़ा सा शावधानी रखना है कि बहुत ही ज़्यादा गिला मिट्टी नहीं रखना है फोड़ासा मिट्टी हाड लेना है जितना हो सके जितना में हम काम कर सके बहुत ज्यादा गिला मिटी लेंगे तो वो तूटने का ड़र होगा स्लैब अच्छे से नहीं बन पाएगा इस चीज का सामधानी रखना है और मुझे लगता है कि यह क्लास एट के बच्चे बहुत आसानी से कर सकते हैं और अपने घर में ज़रू ट्राइ करेंगे तो फिर नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं थैंक यू बाई